ओम शान्ति बाबा कहते हैं मैं तुम बच्चों को बहुत उच्छी पढ़ाई पढ़ाता हूँ है ना कितनी ये उच्छी पढ़ाई क्योंकि उच्छे से उच्छा बाप टीचर बन करके हमको पढ़ाते हैं और जितनी उच्छी पढ़ाई होती है उतना ही फिर उच्छा लक्ष भी होता है तो लक्ष भी सबसे उच्छे से उच्छा टीचर भी सबसे उच्छे से उच्छा मानव से देवता बनते हैं इनसे कोई उंचा लक्ष होई नहीं सकता है पर सुमी बाबा ने कहा कि तुमारे इस पढ़ाई में कमाई बहुत है कितनी कमाई करते हैं हर कदम पर एक-एक ज्ञान रत्न की वैल्यू कर सकते हैं लाखों की है और वोई सच्चे रत्न बन जाते हैं भविशे में तो ये पढ़ाई कमाई है और क्या-क्या है सफाई है सफाई भी है आत्मा साफ हो जाती है चड़ाई भी है कि बहुत उंचा चड़ना पड़ता इसमें और साथ-साथ ये लड़ाई भी है बहुत कुछ है कमाई, सफाई, चड़ाई, लड़ाई और भी कई बाते जोड सकते क्या-क्या इसके साथ जुड़ती होई पर बाबा कहते हैं इस पढ़ाई में जो चार सब्जेक्स है ज्यान, योग, धारना, सिवा चारों में ही कमाई है पर लड़ाई चारों में नहीं है ज्यान में कोई लड़ाई की बाती नहीं है ज्यान तो बहुत उचा है, बहुत सुन्दर है इसमें लड़ाई की बात नहीं है क्योंकि इस समय तुमारी माया से लड़ाई है तो माया लड़ाई इस लड़ाई में ग्यान में इंटर्फियर नहीं करती है ग्यान तो बहुत ग्यान नहीं मनन चिंतन करके सुना सकते हैं दुनिया में भी बहुत कुछ सुनाती है तो लड़ाई किस में है यहां किस सब्जेक्ट में याद में योग में वो इसी में ही लड़ाई है और माया उसी में विगन डालती है तुम जाद में बैटते हो और माया कहां से कहां ले जाती है फिर अंदरी अंदर लडाई चलती है फिर बाबा को लिखते 거죠 भी हैं बच्चे बाबा ये माया मुझे बहुत अंकरती है ये पढ़ाई, कमाई बाबा साथ है उसके लिए ग्यान के कई बिंदू है ड्रामा का राज भी बाबा ने भिन भिन तरीके से अरोज बाबा समझाते ही रहते हैं आज भी बाबा ने ड्रामा का राज कई बार बाबा को लिखते बाबा ये आपकी माया है इनको को न मेरे पास नहीं आए तो बाबा क्या कहते हैं वो तो आएगी लेकिन वो आएगी पर तुमारा काम है उससे भगाना और बाबा को सदा साथ रखो तो वो आपकी पास नहीं आ तो आज बाबा ने विशेश बहुत सुंदर रूप से समझाया है बाबा केरते हैं यह बहुत बड़ा हॉल है यह सुष्टी क्या है बहुत बड़ा हॉल है इस हॉल में ड्रामा चल रहा है एक ही हॉल में वैसे आज करते हैं सारा संसार एक सिटिंग रूम बन गया है सिटिंग रूम सिटिंग रूम में सब एक दो को देख सकते कौन क्या कर रहा है सारा संसार एक सिटिंग रूम बन गया है हर एक को एक दो का पता चल जाता है कुछ में छिप नहीं सकता है एक दुनिया के एक कोने में कुछ होता है, तो दूसरे कोने में उसका असराता है. जैसे एक सिटिंग रूम में, एक कमरे में कोई जोड-जोड से बोल रहा है, तो दूसरे को डिस्टर्बिस तो होगी ना. भले एक ही बोल रहा है पर दूसरे डिस्टर्ब होते हैं. तो यहां एक करता है, कहीं भी, किसी भी दुनिया के कोने में, तो सारे विश्व पर उसका असर आता है, तो बाबा कहते है, पर इस ट्रामा को ड्रामा समझो, खेल समझो, न घबराओ, न डरो, न चिंता करो, कुछ भी जरूवत नहीं है, बस खेलते रहो, अच्छे से इस पर ध्यान दिया है, आज बाइस बारा दो हजार चौदा है, मीठे बच्चे, सारा मदार याद पर है, याद से ही तो मीठे बन जाएंगे, याद से मीठे बन जाएंगे, इस याद में ही माया की युद्ध चलती है, प्रशन है, इस ड्रामा में कौन सा राज, बहुत विचार करने योग्ये है, इसको बाबा खुदरत कहते हैं, इस ड्रामा में कौन सा राज, बहुत विचार करने योग्ये है, जिससे तुम बच्चे ही जानते हो, दुनिया वाले नहीं जानते हैं, तो कौन सा ऐसा राज, जो विचार करने योग्ये है ड्रामा में, और हम बच्चे ही जानते हैं, तो बाबा ने राज बता उत्तर है, तुम जानते हो, कि ड्रामा में एक पार्ट दो बार बज़ न सकें, वो ही पार्ट ड्रामा में एक ही बार बज़ता है, फिर अगले कलप में बज़ेगा, लेकिन उस कलप में वो पार्ट एक ही बार बज़ता है, तुम जानते हो कि ड्रामा में एक पार्ट दो बार बज़ न सके सारी दुनिया में जो भी पार्ट बज़ता है वो एक दो से नया दो का भी पार्ट एक जैसा नहीं हो सकता है दो एक्टर एक जैसा रोल भले दो एक्टर एक जैसा रोल नहीं बजा सकते एक एक्टर दो रोल बजा सकता है वैसे भी ड्रामा में पर दो एक्टर एक जैसा ही रोल नहीं बजाएंगे फरक पढ़ जाएगा, पता चल जाएगा सारी दुनिया में जो भी पाट बजाता है पचता है वो एक दो से नया तुम विचार करते हो कि सत्युक से लेकर तुम विचार करते हो कि सत्युक से लेकर अब तक कैसे दिन बदल जाती है सारी एक्टिविटी बदल जाती है सोचो सत्युक में क्या एक्टिविटी थी और अभी क्या एक्टिविटी है सारी एक्टिविटी बदल जाती है आत्मा में 5000 वर्ष की एक्टिविटी का यानि यवहार का रिकॉर्ड भरा हुआ है जो कभी बदल नहीं सकता है अगले कल अप में वो ही बजेगा ये छोटी सी बार तुम बच्चों के सिवाई और किसी की बुद्धी में नहीं आ सकती नहीं आती यसी लिए प्रश्न करते हैं ऐसा क्यों? ऐसा क्यों? ये क्यों हुआ? ये कैसे क्यों? बाबा कहते तुम बच्चे कभी ये क्वेस्चिन नहीं करेंगे क्यों? ओम शान्ति रूहानी बाप रूहानी बच्चों से पूछते हैं मिठे मिठे बच्चे तुम अपना भविश्य का पुर्शोतम मुक पुर्शोतम मुक, देवताओं का मुक चेहरा पुर्शोतम चोला देखते हो ये पुर्शोतम संगम युग है ना तुम फील करते हो कि हम फिर नई दुनिया सत्युग में इनकी वन्शावली में जाएंगे लक्ष्नी नारायन की जिसको सुखुधाम कहा जाता है वहां के लिए ही तुम अभी पुर्शोतम बन रहे हो बैठे बैठे ये विचार आना चाहिए स्टूदिन जब पढ़ते हैं तो उनकी बुद्धी में जरूर रहता है कल हम ये बनेंगे वैसे तुम भी यहां जब बैठते हो तो भी जानते हो कि हम विष्णो की दिनाइस्ती में जाएंगे तुम्हारी बुद्धी अब अलोकिक बन गई है युप से नहीं सोचते हैं अलोकिक बन गई है और किसी मुनश्य की बुद्धी में ये बाते रमण नहीं करती होगी ये कोई कॉमन सक्सन नहीं है यहां तुम बैठे हो यहां बैठे हो और समझते हो कि सत बाबा जिसको शिव कहते हैं हम उनके संग में बैठे हैं शिव बाबा ही रचईता है वही इस रचना के आदी मध्य अंत को जानते हैं वही ये नौलेज देते हैं जैसे वही ये नौलेज देते हैं जैसे कल की बात सनाते हैं बहले सत्यू की बाते सनाएंगे लेकिन ऐसे सनाएंगे जैसे कल की बात सनाते हैं यहां बैठे हो ये तो याद होगा न हम आए हैं क्यों आए हैं बाबा के पास हम आए हैं रिजू विनेट होने उसे कोई पुरानी चीज़ को नया बनाया जाता है रिजू विनेट होने अर्थार ये शरीर बदल दैवी शरीर लेने आत्मा कहती है हमारा ये तमो प्रधान पुराना शरीर है इसको बदल कर ऐसा शरीर लेना है बाबा के आगे लक्षमी नारायन का चित्र है ऐसा शरीर लेना है कितनी सहज एम अबजेक्ट है और पढ़ाने वाला टीचर जरूर पढ़ने वाले स्टूडिंट से हुश्यार होगा न भले कितना भी स्टूडिंट हुश्यार बने लेकिन फिर भी पढ़ाने वाला तो उनसे हुश्यार होगा है पढ़ाते हैं और अच्छा कर्म भी सिखलाते हैं अच्छा कर्म करना भी सिखलाता है अभी तुम समझते हो, हमको उंच पे उंच भगवान पढ़ाते हैं तो जरूर देवी देवता ही बनाएंगे ये पढ़ाई है ही नई दुनिया के लिए और किसको नई दुनिया का जरा भी पता नहीं है ये लक्ष्मी नारायन नई दुनिया के मालिक थे देवी देवताईं भी तो नंबरवार होंगे न भले मालिक थे पर सब नंबरवार सब एक जैसे तो हो भी नहीं सके क्यूं? क्यूं सब एक जैसे हो नहीं सके? क्यूंकि राजधानी है न ये ख्याला तुम्हारे चलते रहने चाहिए हम आत्मा अभी पतिस से पावन बनने के लिए पावन बाब को याद करते हैं आत्मा ही याद करती है आत्मा अपने स्रीट बाब को याद करती है बाब खुद कहते हैं, तो मुझे याद करेंगे, तो पावन सतो प्रधान बन जाएंगे, सारा मदार याद की यात्रा पर है, बाब जरूर पूछेंगे न, बच्चे, शिव बाबा पूछेंगे, लोखिक बाब ऐसे नहीं पूछेगा, शिव बाबा पूछेंगे, बच्चे, मुझे कितना समय याद करते हो, लोखिक में थोड़ी पूछा जाता है, तुम कितना समय मुझे याद करते हो, याद की यात्रा में ही, माया की युद्ध चलती है, तुम इस युद्ध को भी समझते हो, कोई बाहर से कोई युद्ध दिखाई नहीं देती है, पर समझते हो इस युद्ध को, ये यात्रा में ही, परंतो जैसे की लड़ाई है, हम कहते हैं याद की यात्रा पर बाबा कहते है ये यात्रा तो वह सुंदर शब्द है पर बैठे एक जगर यात्रा करें पर जैसे लड़ाई अंदर ये अंदर माया से युद्र इसमें ही बहुत खबरदार रहना है knowledge में माया के तूफान आदी की तो बाती नहीं है ज्यान में नहीं आएंगे माया के तूफान बच्चे कहते भी हैं बाबा हम आपको याद करते हैं परंतु माया का एक ही तूफान नीचे गिरा देता है एक तूफान आया बस नीचे गिरा दिया नंबर वन तूफान है दे अभिमान का फिर है काम, क्रोध, लोग, मोग का बच्चे कहते हैं बाबा हम बहुत कोशिश करते हैं याद में रहने की कोई विग्न न आए ये लक्ष रखते हैं परन्तु फिर भी तूफान आ जाते हैं तो उनसे आते हैं तूफान आज क्रोध का, कभी लोग का तूफान आया आ जाता है न तूफान आ जाता है कभी बाबा विकारों को भूत कहते हैं कभी क्या कहते हैं आज बाबाने तूफान कहा है आज क्रोध का कभी लोब का तूफान आया बाबा फिर बच्चे बाबा को लिखते हैं बाबा आज हमारी अवस्था बहुत अच्छी रही कभी लिखते हैं और अच्छी होगी तो वह भूभी बाबा को लिखेंगे बाबा आज हमारी अवस्था बहुत अच्छी रही कोई भी तूफान सारा दिन नहीं आया ऐसे लिखते हैं बाबा को कोई भी तूफान सारा दिन नहीं आया बड़ी खुशी रही बाप को बड़े प्यार से याद किया स्ने के आंसू भी आते रहे याद की यात्रा से ही बाप की याद से ही बहुत मीठे बन जाएंगे ये भी समझते हैं हम माया से हार खाते खाते कहां तक आ करके पहुँचे हैं अब ये कोई समझते थोड़ी है दुनिया में दुनिया वाले भी सब माया से हार खाते खाते कहां तक पहुँचे पर वो समझते थोड़ी है मनुष्य तो लाखो वर्ष कह देते हैं या परमपरा कह देते हैं माया भी परमपरा से ये विकार भी परमपरा से दुख भी परमपरा से परमपरा तुम कहेंगे हम फिर से अभी मनुष्य से देवता बन रहे हैं ये नौलेज बाप ही आकर के देते हैं विचित्र बाप ही विचित्र नौलेज देते हैं, विचित्र माना विचित्र बाप माना विचित्र माना निराकार, जिसका कोई प्राकरतिक स्वरूप नहीं है, प्राकरतिक चित्र नहीं है, निराकार कैसे ये नौलेज देते हैं, बाप खुड समझाते हैं, मैं कैसे इस तन में आता हूँ फिर भी मनुश्य मुझते हैं कैसे मुझते हैं क्या कहते हैं मुझते हैं क्या एक इसी तन में आएगा यही एक तन है जिसमें भगवान आएगा परन्तु ड्रामा में यही तन निमित बनता है जरा भी चेंज हो नहीं सकती ये बाते तुम ही समझ कर और दूस्तों को समझाते हो आत्मा ही पढ़ती है, आत्मा ही सीखती भी है और सिखलाती भी है आत्मा most valuable है, आत्मा अविनाशी है, स्रिफ शरीर खतम होता है हम आत्माई अपने परमपिता परमात्मा से रचचाईत और रचना के आदी मद्य अंत के चुरासी जन्मों की नौलेज ले रहे है नौलेज कौन लेते हैं? कौन लेते हैं नौलेज? आत्मा हम आत्मा तुम आत्मा ने ही knowledgeful बाफसे मूल वतन, सुक्ष्म वतन को जाना है मनुश्यों को पता ही नहीं है कि हमें अपने को आत्मा भी समझना है पता ही नहीं है मनुश्य तो अपने को शरीर समझ उल्टे लटक पड़े है गायन है ना आत्मा के लिए क्या गाइन है आत्मा सत है चित है आनंद स्वरूप है परमात्मा की तो सबसे जास्ती महिमा है आत्मा की भी महिमा है परमात्मा की तो सबसे जास्ती महिमा है एक बाप की कितनी महिमा है वो ही दुख हरता सुख करता है बाबा कहते हैं मच्छर आदी की तो इत मच्छर की ये महिमा करेंगे क्या मच्छर आदी की तो इतनी महिमा नहीं करेंगे कि वो दुख हरता सुख करता ग्यान का सागर है वो तो दुख करता है मच्छर काते गार तो दुख होता है न कटता है खोन चूसता है वो दुख हरता सुख करता ग्यान का सागर है ये मच्छर की महिमा थोड़ी करेंगे, नहीं ये है बाप की महिमा, तुम बच्चे भी मास्टर दुख हरता सुख करता बनते हो तुम बच्चों को भी ये नॉलेज पहले नहीं थी क्या थे, ये नॉलेज नहीं थी, तो क्या थे बाबा कहते है बेबी बुद्धी थे थे न बेबी बुद्धी कुछ भी पता नहीं था जैसे बेबी बुद्धी थे बच्चा छोटा नादान कुछ भी पता नहीं बच्चे में नौलेज नहीं होती और कोई अवगुन भी नहीं होता है है बेबी बुद्धी पर पूरे अवगुनों से भर पूर, वो बच्चा तो फिर भी बेबी बुद्धी है, पर अवगुन भी तो नहीं है न, यहां तो अवगुन भी भरे पड़े और बेबी बुद्धी है, इसलिए बच्चे को, हावगुन भी नहीं होता है, छोटा या ब चारा बच्चा होता है, बिल्कुल ही जैसे, अब number one फूल, जितना छोटा बच्चा, बिल्कुल innocent, बाबा कहते हैं, कैसे, जैसे कर्माती तवस्ता, अब छोटा बच्चा है, कर्माती तवस्ता है, ऐसे ही कहेंगे, कर्म अ कर्म अभी कर्म को कुछ भी नहीं जानते, इसलिए वो फूल है सब को कशिश करते हैं जैसे एक बाप सभी को कशिश करते हैं तो छोटा बच्चा भी सब को कशिश करता है बाप आए ही है सभी को कशिश कर खुश्मुदार फूल बनाने सब को कशिश कर खुश्मुदार फूल बनाने कई तो काटे के काटे ही रह जाते हैं पांच विकारों के वशीबूत होने वाले को क्या कहा जाएगा पांच विकारों के वशीबूत होने वाले को काटा कहा जाएगा काटे के काटे ही रह जाते है काटा कहा जाता है नमबर वन काटा है दे अभिमान का पहले बाबा ने कहा यह तुफान अब यह बाबा कहते चाटा यह भी एक लिस्ट बन सकती है विकारों को बाबा रख किस से भीट करते है number one काटा है दे अभीमान का जिससे और काटो का जनम होता है काटो का जंगल बहुत दुख देता है किसम किसम के काटे जंगल में होते हैं न इसलिए इसको दुख धाम कहा जाता है नई दुनिया में काटे नहीं होते हैं इसलिए उसको सुख धाम कहा जाता है शिव बाबा फूलों का बगीचा लगाते हैं और रावन काटों का जंगल लगाते हैं इसलिए रावन को काटों की जाडियों से जलाते हैं रावन को कैसे जलाते हैं इतना बड़ा बुत तो पहले वो लकडी लेंगे बड़ी काटों की लकडी होगी बलब लकडी में काटे तो होते ही हैं और उसके उपर वो कपडा डाल लगा करके केरोशन से डिबोएंगे और आग लगेंगे और रामण को जलाएंगे, ऐसा ही करेंगे तो बाबा कैते हैं, जैसे इसलिए रामण को ताटों की जाड़ियों से जलाते हैं और बाप उपर फूल चड़ाते हैं देखो कितना अंतर, इन बातों को बाप जाने और बच्चे जाने, और न जाने कोई, तुम बच्चे जानते हो, अब ड्रामा का राज, तुम बच्चे जानते हो ड्रामा में एक पार्ट दो बार बज न सके, ऐसे लिए एक व्यक्ति की द्वारा दो बार बज न सके पर उस जैसा और कोई भी बजा न सके ड्रामा में एक पार्ट दो बार बज न सके बुद्धी में है सारी दुनिया में जो पार्ट बजता है वह एक दो से नया तु विचार करो क्या विचार करो वो सत्यूप से लेकर अब तक कैसे दिन बदलता जाता है। सारी एक्टिविटी ही बदल जाती है। पांच हजार वर्ष की एक्टिविटी का रिकॉर्ड आत्मा में भरा हुआ है। सब कुद्रत है ये। ये कभी बदल नहीं सकता। हर आत्मा में अपना अपना पार्ट भरा हुआ है। ये छोटी सी बात भी कोई की बुद्धी में आना सके। इसको बताओ तो तो अच्छरक खाए। वैसे कैसे है छोटी सी बात। इस ड्रामा के पास्ट, प्रेजन्ट और फ्यूचर को तुम जानते हो। ये स्कूल है ना, पवित्रबन बाप को याद करने की पढ़ाई बाप पढ़ाते हैं। ये बाते कभी सोची थी, क्या, कि बाप आकर ऐसे पतिच से पावन बनाने की पढ़ाई पढ़ाएंगे। कभी सोचा था ऐसे। इस पढ़ाई से ही हम विश्व के मालिक बनेंगे, ऐसे सोचा था, भक्ती मार के पुस्तक ही अलग है, जब पहली बार आते हैं, बाबा के पास, चलो कोर्स करना है, तो उनसे पूछते हैं, आप क्या चाहते हो, बस कहते हैं, शांती चाहिए, योग सीखना है, बस, विश्व क मालिक बनने के लिए आयें, कभी सोचा था, पहले दिन जब आई, बाबा के पास एंदर पर, इस पढ़ाई से हम विश्व के मालिक बनेंगे, भक्ती मार के पुस्तक ही अलग हैं, उसको, भक्ती मार के पुस्तक को, कभी भी पढ़ाई नहीं कहा जाता है, ज्यान के बिना कहां से आये, जिस से सदगती हो, सदगती में जब तुम होंगे, तब क्या होगा, तुम जब सदगती में होंगे, तब भक्ती करेंगे, नहीं, वहां है ही अपार सुख, फिर भक्ती किसलिए करें, ये ज्ञान अभी ही तुमको मिलता है सारा ज्ञान आत्मा में रहता है आत्मा का कोई धर्म नहीं होता अब ये धर्म की बात आती है आज कल भारत में धर्म के उपर बहुत जगड़ा चल रहा है धर्म परिवर्तन, धर्म परिवर्तन देखो बाबा ने क्या का आत्मा का कोई धर्म नहीं होता धर्म ही नहीं आत्मा का है धर्म की नहीं हिंदो मुस्लिम सिख रिषा ये धर्म आत्मा का नहीं है आत्मा जब शरीर धारन करती है फिर कहते हैं फलाना इस इस धर्म का है आत्मा का धर्म क्या है धर्म के नाम पर जो लट रही ना बाबा केते उनसे पूछो आत्मा का धर्म क्या है एक तो आत्मा बिंदी मिसल है और दूसरा शांत स्वरूप है बस यही धर्म है शांती धाम में रहती है यही धर्म है बिंदी मिसल है शांत स्वरूप है शांती धाम में रहती है अभी बात समझाते हैं सभी पर हक है सभी बच्चों का बाप पर हक है बहुत बच्चे है धरम की बात चल रही है बहुत बच्चे आत्माई है है जो ओर-ओर धर्मों में convert हो गए है वो फिर निकल कर अपने असली धर्म में आ जाएंगे भगवान ही कह रहा है वो कहते है कि अपने असली धर्म में आ गए क्यों कहेंगे convert हो गए convert हो गए दे वापस आ गए अपने असली धर्म में तो बाबा कहते है जो जो जिस धर्म में convert हो गए हैं वो सब वापस अपने असली धर्म में आ जाएंगे यह बहुत बड़ी बात है चोटी बात नहीं है वो फिर निकल कर अपने असली धर्म में आ जाएंगे जो देवी देवता धर्म छोड़ दूसरे धर्म में गए है वो सभी पत्ते लोट कर अपनी जगर पर आ जाएंगे और परमधा में तो अपने section में जाएंगे यहां बले अलग-अलग convert हो भी गए है चलो फिर चलो यहां कहेंगे बदल भी जाएंगे फिर फिर वापस बदल जाएंगे क्या है उनके लिए अभी भारत में यह कहते कानून बनाओ कि कोई धर्म परिवर्तन न करे अब देखो क्या करेंगे इसी पर जगरा चल राज करो जो देवी देवता धर्म छोड़ दूसरे धर्म में गई है वो सभी पत्ते लोट कर अपनी जगर पर आ जाएंगे तुम्हें पहले पहले तो बाप का परिचे देना है छोड़ो धर्मों का जगरा क्या करो पहले पहले बाप का परिचे देना है इन बातों में ही सब मुझे हुए हैं तुम बच्चे समझते हो अभी हमें कौन पढ़ाते हैं बेहद का बाप कृष्ण तो देधारी है, इनको यानि ब्रम्मा बाबा को दादा कहेंगे, देवता तोड़ी कहेंगे मनुष्य है, दादा है, बड़ा भाई है, तुम सभी भाई भाई हो ना, फिर है मर्तबे के उपर, भाई भाई तो सभी हो, पर कोई भाई का मर्तबा जादा कोई का कम, भाई का शरीर कैसा है, बहन का शरीर कैसा है, मेल का शरीर, फीमेल का शरीर आत्मा तो एक छोटा सितारा है, इतनी सारी knowledge एक छोटे से सितारे में है सितारा, अब या आत्मा छोटा सा सितारा, शरीर के बिगर बात भी नहीं कर सकता है बहले सितारा है पर शरीर के बिगर तो बात नहीं कर सकता सितारे को पाट बजाने के लिए इतने धेर ओर्गन्स मिले है शरीर में कितने ओर्गन्स है पाट बजाने लिए आत्मा को इतने सारे धेर ओर्गन्स मिले सितारे को पाट बजाने के लिए तुम सितारों की दुनिया ही अलग है सितारों की दुनिया अलग है आत्मा यहां आकर पर शरीर धारन करती है शरीर छोटा बड़ा होता है आत्मा ही अपने बाप को याद करती है वो भी जब तक शरीर में है जब तक शरीर में है तब तक बाप को याद करती है Param dhamu आतमा Shiv Baba को याद करेगी जो समस्ते करेगी घात उठाओ Baba पूछ रहे करेगी कोई नहीं करेगा Shiv Baba को याद Param dhamu घर में आतमा बाब को याद करेगी नहीं बाबा ने का नहीं वहां कुछ भी मालूम नहीं पड़ता हम कहा है आत्मा को पता पड़े गए मैं बाबा की साथ हूँ परमधाम नहीं यहाँ वहाँ कुछ भी मालूम नहीं पड़ता हम कहां है आत्मा और परमात्मा दोनों जब शरीर में है तब आत्मा और परमात्मा का मेला लगता है मेला कहा जाता है शिवावा भी शरीर में आते हैं आत्माई भी अपने शरीर में हैं तब मेला लगता है गायन भी है आत्मा और परमात्मा अलग रहे बहुकार्ब कितना समय अलग रहे याद आता है कितना समय अलग रहे second second pass होते होते पांच हजार वर्ष बीत गए हैं ख्याल तो करो कैसे second second pass होते होते पांच हजार वर्ष बीत गए हैं फिर one number से शुरू करना है accurate हिसाब है अभी तुमसे कोई पूछे इसने कब जनम लिया था लक्ष्णी नारायन सामने इन्होंने कब जनम लिया था तो तुम accurate बता सकते हो ना स्री कृष्ण ही पहले number में जनम लेता है कृष्ण भी वह ही पर है वो उसका भी translate बाबा के सामने स्री कृष्ण ही पहले number में जनम लेता है शिव का तो कुछ भी minute second नहीं निकाल सकते शिव भावर की कोई जनम पत्री नहीं निकाल सकते कब आए कब जाते हैं शिव का तो कुछ भी minute second नहीं निकाल सकते कृष्ण के लिए तिथी तारीक minute second निकाल सकते है जनम पत्री में ये सब चाहिए मनुष्यों की घड़ी में फर्क पढ़ सकता है अब ये दूसरी बात भगवान आते हैं तो इस ड्रामा में कोई फर्क नहीं पढ़ सकता है ये घड़ियों में देखो फर्क है ये क्या दिखाता है हर घड़ी में अलग-अलग टाइम होता है सब की घड़ी लेकिन बाबा कहते मनुशों की घड़ी में फर्क पढ़ सकता है पर शिर बाबा के आवतरण में तो बिल्कुल फर्क नहीं पढ़ सकता पता ही नहीं पढ़ता कब आया ऐसे भी नहीं ऐसे भी नहीं कि साक्षातकार हुआ तब आया शिर बाबा ने कब प्रवेश किया ब्रह्मा बाबा की तरन में ये बाबा को पता ही नहीं चला ऐसे नहीं कि जब उनको साक्षात कार हुआ तब ही प्रवेश हुआ पहले हुआ होगा लेकिन बाबा को पता नहीं चला ऐसे नहीं कि साक्षात कार हुआ तब आया नहीं अंदाजा अंदाज लगा सकते हैं मिनिट सेकिंड का हिसाब नहीं बता सकते उनका अवतरण भी अलोकिक है वो आते ही है बेहद की रात के समय बाकी और भी जो अवतरण आदी होते हैं उनका तो पता पढ़ता है अच्छानक उनको एंलाइटन्मेंट हो गई जैसे की बोध हो जाता है कि ज्यान अच्छानक आगया कैसे आगया अच्छानक वो आतमा ने प्रवेश किया पर श्रिव बाबा कैसे आया ब्रह्म बाबा कोई पता नहीं चला वो आते ही है बेहद की रात के समय बाकी और जो भी अवतरण आदी होते हैं पता पड़ता है आतमा शरीर में प्रवेश करती है छोटा चोला पहनती है वो भी जो आतमा आती है गर्व में भी तो बाबा कहते हैं पता चलता है मा को पता चलता है आतमा शरीर में प्रवेश करती है छोटा चोला पहनती है फिर धीरे धीरे बड़ा होता है शरीर के साथ आत्मा बाहर आती है गर्ब से इन सभी बातों को विचार सागर मन्थन कर फिर औरों को समझाना होता है कितने धेर मनुष्य हैं एक न मिले दूसरे से कितना बड़ा मांडवा है ये संसार जैसे बड़ा हॉल है जिसमें बेहद का नाटक चलता है तुम बच्चे यहां आते हो नर्ष से नारायन बनने के लिए बाप जो नहीं सुष्टी रचते हैं उसमें उंच पद लेने के लिए बाकी ये जो पुरानी दुनिया है वो तो विनाश होनी ही है बाबा द्वारा नई दुनिया की साफना हो रही है बाबा को फिर पालना भी करनी है बाबा को पालना भी करनी है जब ये शरीर छोड़े ब्रह्मा बाबा के द्वारा साफना फिर ये जब शरीर छोड़े तब फि विश्णो रोप में नाराइन रोप में उसके पहले इस पुरानी दुनिया का विनाश भी होना है भंबोर को आग लगेगी पीछे ये भारत ही रहेगा बाकी तो खलास हो जाएंगे किसने अमको बताया कराची पाकिस्तान में भंबोर एक शहर है बाबा कहते हैं न भंबोर को आग लगेगी तो भंबोर एक शहर है और उस भंबोर शहर को आग लगी थी विसे साब से तो उन्होंने बता है भंबोर को आग लगी माना वो एक शहर का नाम था जिसको आग लगी पर हम तो यह कहेंगे पेसुखे घास का जो यह होता है वो जोड कर रखते हैं उसको आग लगती है पर भंबोर भी एक शेयर था यह अभी भी है पाकिस्तान में है जिसको आग लगी थी तो भंबोर को आग लगेगी पीछे यह भारत ही रहेगा बाकी तो खलास हो जाएंगे भविश्यवाणी भगवान कर रहे हैं भारत में भी थोड़े बचेंगे तुम अब मेहनत कर रहे हो कि विनाश के बाद फिर सजाई न खाएं अगर विकर्म विनाश नहीं होंगे तो सजाई भी खाएंगे और क्या होगा पद भी पद भी नहीं मिलेगा तुम से जब कोई पूछते हैं तुम किसके पास जाते हो कोई पूछते हैं तुम किसके पास जाते हो तो बोलो शिव बाबा के पास जो ब्रह्मा के तन में आया हुआ है ये ब्रह्मा कोई शिव नहीं है जितना बाब को जानेंगे उतना क्या होगा उतना बाब के साथ प्यार भी रहेगा जितना बाबा को जानते जाएंगे उतना बाबा से प्यार बढ़ता जाएगा बाबा कहते हैं बच्चे तुम और कोई को प्यार नहीं करो और संग प्यार के तोड एक बाप संग प्यार जोडो जैसे आशिक माशिक होते हैं ये भी ऐसे है एक सो आठ ही सच्चे आशिक बनते हैं बाबा ने सर्टिपिके दे दिया केवल एक सो आठ ही सच्चे आशिक बनते हैं और उसमें भी आठ सच्चे सच्चे बनते हैं एक सो आठ एक सो जो है वो सच्चे पर आठ सच्चे सच्चे उसमें भी सच्चे आठ की भी माला होती है न नौ रत्न गाए हुए हैं आठ दाने नौ आबाबा मुख्य है आठ देवताएं फिर 16108 शहजादे शहजादियों का कुटम बनता है त्रेता अंत तक सुना ये राज 16108 शहजादे शहजादियों का कुटम बनता है त्रेता अंत तक बाबा तो हथेली पर वहिष्ट दिखलाते हैं तुम बच्चों को नशा है कि हम तो सुष्टी के मालिक बनते हैं बाबा से ऐसा सौधा करना है सुष्टी का मालिक बनने का सौधा कहते हैं ऐसा सौधा कौन करेगा कहते हैं कोई विल्ला व्यापारी या सौधा करे ऐसे कोई व्यापारी थोड़ी है जो विश्व का मालिक बनने का सौधा करे तो बच्चे ऐसे उमंग में रहो हम जाते हैं बाबा के पास उपर वाला बा आते हैं न यहां बच्चे, प्लास में हम पूछते हैं, कि आप लोग जब यहां आए, तो घर में आप क्या कहके आई, हम कहां जा रहे हैं, तो कही के, फिर पूछते हैं, कि आप कौन है जिसने ऐसे कहा होगा, घर में हम भगवान से मिलने जाते हैं, तो कई हाथ उठाते हैं, भगवान से मिलने जाते हैं, घर में हम कहकर आते हैं, तो फिर हम पूछते हैं उसका reaction क्या हुआ होगा, कहते हैं यह पागल हो गया है, भगवान से मिलने जाते हैं, पागल तो नहीं हो गया है, क्या कह रहा है, कि ऐसे थोड़ी भगवान के पास जाया जाता है, दो भगवान क पाद तो मरने के बाद ही जाया जाता है, ऐसे नहीं कोई जाता है। तो भाबा के पाद अब डॉल आremo मैं गिसे पाद एसां हम गिसे आप हम जाते हैं बाबा के पास, ऊपह वाला बाबा गिसाना है। वो कहेंगे कि वो तो अंत में आता है अब वही कल्यक का अंती तो है अंत में आता है तो अभी अंती तो है वही गीता महाभारत का समय है वही यादव जो मूसल निकाल रहे हैं वही कौरवों का राज्य है और वही तुम पांडव भी खड़े हो तुम बच्ची अभी घर बैठे अपनी कमाई कर रहे हो घर बैठे भगवान घर बैठे आया हुआ है इसलिए बाबा कहते हैं कि अपनी कमाई कर लो यही हीरे जैसा जनम अमोलक गाया हुआ है अब इसको कोडी बदले खोना नहीं है अब तुम इस सारी दुनिया को राम राज्य बनाते हो तुमको शिव से शक्ति मिल रही है बाकी आजकल क्या हाल है दुनिया का आजकल कईयों की अकाले मृत्यू भी हो जाती है बाबा बुद्धी का ताला खोलता है और माया बुद्धी का ताला बंद कर देती है अब तो माताओं को ही ज्ञान का कलश मिला हुआ है अबलाओं को बल देने वाला वो है अबला जिसमें बल नहीं उनको बल देने वाला वो है यही ज्ञान अमरत है शास्त्रों के ज्यान को कोई अमरत नहीं कहा जाता है अच्छा मीठे मीठे सिखी लदे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुद मॉनिंग रोहानी बाप की रोहानी बच्चों को नमस्ते रुहानी बच्चों की रुहानी बापतादा को याद प्यार गुद मॉनिंग नमस्ति धारना के लिए मुख्यसार पहला एक बाप की कशिश में रहकर खुब एक बाप की कशिश में रहकर खुश्वुदार फूल बनना है अपने स्वीट बाप को याद कर दे अभीमान के काटे को जला देना है दूसरा इस हीरे तुल्य जन्म में अविनाशी कमाई जमा करनी है इस हीरे तुल्य जन्म में अविनाशी कमाई जमा करनी है कौडियों के बदले इसे गवाना नहीं है एक बाप से सच्चा प्यार करना है एक के संग में रहना है बर्दान स्वमान की सीट पर सेट हो हर परिस्थिती को पार करने वाले सदा विजयी भव स्वमान की सीट पर सेट हो हर परिस्थिती को पार करने वाले सदा विजयी भव सदा अपने इस स्वमान की सीट पर स्थित रहो कि मैं विजयी रत्न हूं मास्तर सर्व शक्तिमान हूं तो जैसी सीट होती है वैसे लक्षण आते हैं कोई भी परिस्थती सामने आए तो सेकिंद में अपने इस सीट पर सेट हो जाओ कौनसी सीट मैं मास्तर सर्वशक्तिवान हूँ सीट वाले का ही ओर्डर माना जाता है सीट पर रहो तो विजयी बन जाएंगे संगम युग है ही सदा विजयी बनने का युग ये युग को वर्दान है तो वर्दानी बन विजयी बनो स्लोगन सर्व आसक्तियों पर विजय प्राप्त करने वाले शिव शक्ती पांडव सेना है सर्व आसक्तियों पर विजय प्राप्त करने वाले शिव शक्ती पांडव सेना है तेरी आदों के छूले में ओ बाबा हम असे इंद्रे सब पाते हैं तेरी आदों के छूले में ओ बाबा हम असे इंद्रे सब पाते हैं नेलों के इशारे हमें बाबा नेलों के इशारे हमें बाबा बतन की सेर कराते हैं बतन की सेर कराके है तेरी आदों के जूने में ओ बाबा